पिछले सत्र में हमने समझा कि एफपीओ एक व्यावसायिक संगठन है जो अपने सदस्यों को लाभ दिलाने के लिए काम करता है। हमारे एफपीओ के सुचारू संचालन व कामकाज के लिए संचालक मंडल के प्रतिनिधियों के रूप में हमें एफपीओ के विभिन्न घटकों अर्थात सदस्यों, संचालक मंडल और कर्मचारियों की भूमिका को स्पष्ट रूप से समझने की आवश्यकता होती है। इसलिए इस सत्र में हम एफपीओ के विभिन्न पदाधिकारियों के परस्पर अंतर्संबंध तथा उनके कार्य एवं जिम्मेदारियों को समझने की कोशिश करेंगे। इन सब बातों को समझने के लिए आइए हम चलते हैं उस बैठक में जहां चैतन्य एफपीओ के सदस्य प्रतिभा एफपीओ को देखने के लिए उसके दौरे पर आए हैं। प्रतिभा एफपीओ एक पुरस्कार प्राप्त एफपीओ है जिसे हाल ही में राज्य स्तर पर बेस्ट एफपीओ अवार्ड से सम्मानित किया गया है।
चैतन्य एफपीओ के संचालक मंडल के सभी सदस्यों का स्वागत है। मैं भारती हूँ। प्रतिभा एफपीओ की ओर से आप सभी का स्वागत करती हूँ।
सभी को नमस्कार। मैं शिवराम, चैतन्य एफपीओ की ओर से मैं प्रतिभा एफपीओ को राज्य स्तर पर सर्वश्रेष्ठ एफपीओ पुरस्कार जीतने के लिए बधाई देता हूं। मैं प्रतिभा एफपीओ की अध्यक्ष भारती जी और उनके संचालक मंडल के सदस्यों को उनके अनुभव हमारे साथ साझा करने का अवसर प्रदान करने के लिए धन्यवाद देता हूं।
मुझे और मेरे साथियों को हमारे अनुभवों और सीखों को आप सभी के साथ साझा करने में बेहद खुशी हो रही है। आपके जहन में जो भी सवाल उठ रहे हैं वो आप हमसे पूछ सकते हैं।
भारती जी, कृपया हमें एफपीओ की संरचना और उसके विभिन्न घटकों के बारे में बताइए।
इस बीच मैं आपसे आपके एफपीओ के लिए संभावित संस्थागत संरचना पर चर्चा करूंगी। हम प्रायः देखते हैं कि सबसे पहले सभी किसानों से व्यक्तिगत स्तर पर शुरुआत की जाती है, फिर उसके बाद वह किसानों के छोटे अनौपचारिक समूह बनाते हैं जिन्हें किसान समूह एफजीएस के नाम से जाना जाता है। इन किसान समूहों को लेकर एफपीओ का गठन किया जा सकता है। इसके अलावा यदि आवश्यक हो तो ये सारे प्राथमिक एफपीओ मिलकर एक संघ या फेडरेशन बना सकते हैं। इसके सदस्य या तो व्यक्तिगत किसान या पंजीकृत उत्पादक संगठन हो सकते हैं। किसानों द्वारा व्यक्तिगत स्तर पर स्वयं एक एफपीओ का निर्माण सीधे तौर पर किया जा सकता है। यह भी एफपीओ की एक अन्य संभावित संरचना हो सकती है।
तो भारती जी, हर एफपीओ में सदस्य और निदेशक मंडल होने चाहिए?
हाँ श्याम, सदस्य, निदेशक मंडल और कर्मचारी किसी भी एफपीओ के तीन घटक होते हैं। उनके बीच के रिश्तों को समझना और उनके आपसी रिश्ते अच्छे बनाए रखना एफपीओ की सफलता के लिए बेहद जरूरी है। सभी सदस्यों को मिलाकर साधारण सभा यानी जनरल बॉडी बनती है। जनरल बॉडी एफपीओ के संचालन के लिए अपने में से कुछ सदस्यों को चुनती है, जिन्हें संचालक मंडल कहा जाता है। संचालक मंडल एफपीओ के कामकाज चलाने के लिए कर्मचारियों की नियुक्ति करता है। ये कर्मचारी संचालक मंडल के प्रति जवाबदेह होते हैं। संचालक मंडल इन कर्मचारियों के कार्यों के मूल्यांकन का पैमाना तय करता है और उसके मुताबिक उन्हें पदोन्नति और अन्य लाभ प्रदान करता है।
भारती जी, एफपीओ के ये तीनों घटक किस तरह से काम करते हैं, कृपया क्या आप इस बारे में विस्तार से बताएँगी?
जी श्याम, इसे सिलसिलेवार समझते हैं। सदस्य या जनरल बॉडी एफपीओ में सबसे ऊपर होती है, जो संचालक मंडल के सदस्यों का चुनाव करती है। संचालक मंडल सभी सदस्यों के हित में काम करता है और वो साधारण सभा यानी जनरल बॉडी के प्रति जवाबदेह होता है। एफपीओ के कर्मचारियों की नियुक्ति संचालक मंडल द्वारा की जाती है, जो सदस्यों को सेवाएँ देते हैं। ये कर्मचारी संचालक मंडल के प्रति जवाबदेह होते हैं। संचालक मंडल कर्मचारियों के कामकाज के मानक तय करता है और उसके मुताबिक उन्हें पदोन्नति या दूसरे लाभ प्रदान करता है।
भारती जी, इससे यह समझ में आ रहा है कि एफपीओ में हर एक घटक की भूमिका और ज़िम्मेदारी पहले से तय होनी चाहिए।
जी गायत्री, आप सही कह रही हैं। जनरल बॉडी, संचालक मंडल और एफपीओ के सीईओ हर एक की अपनी अपनी भूमिकाएँ और जिम्मेदारियाँ तय होती हैं। जब हमारे पास तीनों घटकों की भूमिकाओं और जिम्मेदारियों की स्पष्ट समझ होगी, तभी हम एफपीओ का कुशलता से संचालन कर सकते हैं और अपने सदस्यों का विश्वास और भरोसा हासिल कर सकते हैं। तो सबसे पहले हम बात करते हैं साधारण सभा या जनरल बॉडी की भूमिकाओं और जिम्मेदारियों के बारे में। जनरल बॉडी संचालक मंडल का चुनाव करती है, एफपीओ के नियम बनाना और उनमें आवश्यक संशोधन करती है। यह भविष्य की योजनाओं, नीतियों और बजट की स्वीकृति करती है। ये वार्षिक रिपोर्ट और ऑडिटेड स्टेटमेंट को स्वीकृति देती है। यह अधिशेष का निपटान और घाटे का प्रबंधन करती है। यह विशेष कोष और फंड तैयार करती है, भौतिक और आर्थिक संसाधनों का सृजन करती है। यह लेखा परीक्षक, ऑडिटर की नियुक्ति करती है।
भारती जी, संचालक मंडल की भूमिका और जिम्मेदारियों के बारे में कुछ बताइए।
जी हाँ श्याम, संचालक मंडल की जिम्मेदारियों को प्रशासनिक, वित्तीय और वैधानिक जिम्मेदारियों में बांटा जा सकता है। प्रशासनिक जिम्मेदारियों में शामिल है सदस्यता प्रदान करना और किसी सदस्य की सदस्यता रद्द करना, पदाधिकारियों के चुनाव और उनके निष्कासन, कार्यकारी समितियों का गठन करना, कर्मचारियों की नियुक्ति और उनके प्रदर्शन की समीक्षा करना, अन्य संगठनों, संघों और महासंघों में सदस्यता को लेकर फैसला करना। वित्तीय जिम्मेदारियों में सम्मिलित हैं एफपीओ के लिए धन जुटाने का काम करना, वित्तीय संसाधनों के व्यवस्थित उपयोग को लेकर फैसले लेना, धन और संपत्ति की सुरक्षा सुनिश्चित करने के लिए विभिन्न गतिविधियों का संचालन करना, बही खातों का सही रखरखाव सुनिश्चित करना, सदस्यों को अतिरिक्त लाभ का आवंटन करना, घाटे का प्रबंधन करना। वैधानिक कार्यों में सम्मिलित है संचालक मंडल के चुनाव का आयोजन करवाना, एफपीओ के लेखा जोखा की ऑडिटिंग करवाना, सालाना रिटर्न दाखिल कराना, सामान्य सभा और संचालक मंडल की बैठकें आयोजित करवाना, उपनियमों में संशोधन।
और एफपीओ में सीईओ का क्या काम होता है?
सीईओ संचालक मंडल के प्रति जवाबदेह होता है और वो एफपीओ के लक्ष्यों, रणनीतियों, योजनाओं और नीतियों के निर्माण में संचालक मंडल की सहायता करता है। इसके साथ ही उसके कार्य हैं विभिन्न वैधानिक अनुपालन व उनके लिए आवश्यक प्रक्रियाओं को पूरा करना, सभी आवश्यक रिपोर्ट तैयार करना और बोर्ड तथा साधारण सभा के सामने प्रस्तुत करना, एफपीओ के दिन प्रतिदिन के मामलों और कामकाज का प्रबंधन करना। संचालक मंडल के समग्र मार्गदर्शन में सदस्यों को सेवाएं, विभिन्न सेवाएं प्रदान करना, जिसमें सम्मिलित हैं सदस्यों के कल्याण के लिए अवसरों की पहचान करना, व्यवसाय योजना का विकास और क्रियान्वयन, सदस्यों को विभिन्न सेवाएं प्रदान करना, सदस्यों का प्रशिक्षण और उन्मुखीकरण, सदस्यों तक सूचनाओं का आदान प्रदान करना, जैसे कि वित्तीय, भौतिक व तकनीकी संसाधन जुटाना, एफपीओ के लिए विभिन्न आवश्यक बुनियादी ढांचों को तैयार करना और उन तक पहुंच सुनिश्चित करना।
संस्थागत व्यवस्था और अनुपालन के संदर्भ में सीईओ कई प्रकार के कार्य करता है, जैसे कि बही खातों का उचित लेखा जोखा रखना, वार्षिक हिसाब किताब और उसकी ऑडिट की तैयारी करना, ऑडिट रिपोर्ट को बोर्ड मीटिंग और सदस्यों की वार्षिक साधारण सभा में प्रस्तुत करना, संचालक मंडल के निर्देश पर कर्मचारियों की नियुक्ति और उनके कामकाज की निगरानी करना, एफपीओ के कामकाज को सुचारू रूप से चलाने के लिए व्यवस्था करना, जैसे कि लेखा और बही खाता तैयार करना, निगरानी और रिपोर्टिंग, उत्पादन, विपणन, अभिशासन, मानव संसाधन प्रबंधन आदि। सहयोगी संस्थाओं, भागीदारों और सरकारी एजेंसियों के साथ अच्छे व्यवहार या रिश्ते बनाए रखना। अब हम सत्र की समाप्ति की ओर हैं, तो आइए अब हम इसकी मुख्य बातों को एक बार फिर दोहरा लेते हैं। व्यवसाय अच्छी तरह चलाने, एफपीओ की प्रभावशाली संस्थागत संरचना की स्थापना व अभिशासन के लिए सबकी भूमिका स्पष्ट होनी चाहिए। एफपीओ की कामयाबी के लिए सदस्यों, संचालक मंडल और कर्मचारियों की भूमिका के बीच अंतर को समझना बेहद अहम है। साधारण सभा सबसे ऊपर है, उसके पास सभी शक्तियां हैं, जबकि संचालक मंडल नीतियों, रणनीतिक दिशा और योजनाओं पर फैसला लेगा। कर्मचारियों की जवाबदेही संचालक मंडल के प्रति होती है। उन्हें संचालक मंडल के निर्देशों को अमल में लाना होगा और उनको रिपोर्ट करना होगा। इस सत्र के बाद जब आप लौटें तो आपको अपने एफपीओ की समीक्षा करना चाहिए और इसकी पहचान करना चाहिए कि आप अपनी भूमिका किस हद तक निभा सकते हैं।
भारती जी, यह हमारे लिए बहुत ही महत्वपूर्ण जानकारी रही है। ये सारी बातें हम अपने एफपीओ में लागू करेंगे और अपने सदस्यों को भी बताएँगे।
सही कहा शिवराम जी, सदस्य हमारे एफपीओ की नींव हैं, इसलिए आपको अपने एफपीओ में सदस्यों की अहमियत के बारे में भी सोचना चाहिए।
धन्यवाद हमें अपने कर्तव्य और जिम्मेदारियों के बारे में बताने के लिए। भारती जी, हम अपने एफपीओ की तरफ से आपके एफपीओ के संचालक मंडल के समस्त सदस्यों के प्रति आभार प्रकट करते हैं।
हमारे अनुभवों को साझा करने का मौका देने के लिए आप सभी का धन्यवाद।